मेरे प्यारे देश स्वाचियों, जब आपसे कोई टूरिस्ट हब गोवा की बात करता है, तो आपके मन में क्या खयाल आता है? स्वाबाविक है, गोवा का नाम आते ही सबसे पहले, यहां की खुबसुरत कोश्ट लाइन, बीचीज और पसंदिदा खान पान की बाते ध्यान में आने लगती है, लेकिन गोवा में इस महिने कुछ ऐसा हुआ जो बहुत सुर्खियों में है, आज मन की बात में, मैं इसे इवेंट है, परपल फेस्ट, इस फेस्ट को 6 से 8 जन्वरी तक पंजी में आहुचित किया गया, दिव्यांग जनों के कल्यान को लेकर यह अपने आप में एक अनूठा प्रयास था, परपल फेस्ट कितना बड़ा मोका था, इसका अंदाजा आप सभी इस बात से लगा सकते हैं कि 50,000 से भी जादा हमारे भाई बेन इसमें शामिल हुए, यहां आये लोग इस बात को लेकर रोपाइंचित थे, कि वो अब मिरामार बीच घुमने का भरपूर आनंद उठा सकते हैं, दरसल मिरामार बीच हमारे दिव्यांग भाई बहनों के लिए गोवा के एकसेसेब टेबल टेनिस टूर्णामेंट, मेरथन कंपेडिशन के साथ ही एक डीप ब्लाइट कंविंशन भी आयुजित किया गया, यहां यूनीक बढ़ वाचिंग प्रोग्रेम के अलावा एक फिल्म भी दिखाई गई, इसके लिए विशेश इंतजाम किये गए थे, ताकि हमारे सके, परपल फेस की एक खास बात इसमें देश के प्राइवेट सेक्टर की भागिदारी भी रही, उनकी और से ऐसे प्रोडक्स को शोकेश किया गया, जो दिव्यांग फ्रेंडली है, इस फेस्ट में दिव्यांग कल्यान के प्रतिक जागरुकता बढ़ने के अनेक प्रयास देखे गए, परपल फेस्ट को सफल बनाने के लिए मैं इसमें हिस्सा लेने वाले सभी लोगों को बधाई देता हूँ, इसके साथ ही उन वॉलेंटियर्स का भी अभिनंदन करता हूँ, जिनोंने इसे और्गनाइज करने के लिए राद दिन एक कर दिये, मुझे पुरा व